अभी हाल ही में नोएडा की एक सोसाइटी में एक शख्स का एक महिला के साथ बदसलूकी का वीडियो काफी तेजी से वायरल हुआ था। पुलिस ने इस मामले में श्रीकांत त्यागी नाम के शख्स को गिरफ्तार किया था। फिलहाल श्रीकांत त्यागी जेल में है। अब इसी तरह की एक और घटना नोएडा से ही सामने आई है, लेकिन इसमें एक महिला सोसाइटी के गार्ड से बदतमीजी करती हुई नजर आ रही है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर अब तेजी से वायरल हो रहा है। गार्ड से गाली गलौज करने वाली महिला को नोएडा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। जानकारी के अनुसार महिला का नाम भव्या रॉय है और वो पेशे से वकील है। हालांकि महिला हिरासत में लिए जाने के बाद मुस्कुराती नजर आई और उन्होंने पत्रकारों के सवाल का जवाब नहीं दिया। इतना ही नहीं, गालीबाज महिला को हिरासत में लेने आई पुलिस ने वीआईपी ट्रीटमेंट दिया और उन्हीं की गाड़ी में साथ दिखी। दूसरी ओर एडीसीपी आशुतोष द्विवेदी ने भव्या रॉय को गिरफ्तार करने की पुष्टि की है। पुलिस ने महिला के खिलाफ आईपीसी की धारा 323, 504, 506 के तहत मामला दर्ज किया है। इस मामले पर सोसाइटी के लोगों ने कहा है कि हमें तो डर लग रहा है, इस तरह का व्यवहार बिल्कुल गलत है, हमारे साथ बदतमीजी करेगी तो हम क्या करेंगे। वहीं इस घटनाक्रम में पीड़ित गार्ड ने कहा है कि महिला ने गाड़ी का शीशा उतारकर गाली गलौज शुरू कर दी, लेकिन मैंने कहा कि मैम गेट खोल दिया है, आप गाली मत दीजिए, लेकिन वो नीचे उतरी और उसके बाद मेरे साथ बदतमीजी की गई। गार्ड ने दावा किया कि आरोपी महिला पहले भी ऐसी हरकत कर चुकी है। आपको बता दें कि रविवार को नोएडा से एक वीडियो वायरल हुआ, जिसमें एक महिला सोसाइटी का गेट देरी से खोले जाने के कारण गार्ड से बदतमीजी करती हुई नजर आ रही थी। वीडियो करीब दो मिनट से अधिक का है और इस वीडियो के सामने आने के बाद नोएडा पुलिस ने मामले का संज्ञान लिया है। महिला का video JP green wish society का है। वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि महिला गार्ड का हाथ पकड़े हुई है और गार्ड महिला के सामने गिड़गिड़ाता नजर आ रहा है। हालांकि महिला शराब के नशे में अपशब्द भी बोलती सुनाई दे रही है और बार-बार गार्ड का कॉलर भी पकड़ लेती है। महिला की बदतमीजी के बाद गार्ड नाराज होकर नौकरी छोड़ने तक की बात कर रहा है। दरअसल ये पहली बार नहीं है जब इस तरीके का वीडियो नोएडा से वायरल हो रहा हो। इससे पहले भी कई ऐसी घटनाएं देखी गई हैं जिसमें कुछ गार्ड और सोसाइटी के लोगों के बीच अनबन हुई है। नोएडा से विनय जोशी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, janbhawanatimes.